Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel TechnicalMantoshDeyMD में। सो Frnds, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सो Frnds, आज मैं बताने जा रहा हूं कि आप अपने पेंशन का पैसा कैसे निकाल सकते हैं, लेकिन इससे पहले पेंशन निकालने के क्या रूल्स हैं आपको पता होने चाहिए। सो Frnds, सबसे पहले तो आपको पेंशन निकालने के लिए कंपनी से resign करना अनिवार्य है और आपका वर्क ड्यूरेशन कम से कम छः महीने का होना चाहिए और 9 साल 6 महीने से कम, तभी आप पेंशन का पूरा पैसा निकाल सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपका 9 साल 6 महीने से ज़्यादा हो गया है तो आप अपने पेंशन का पैसा नहीं निकाल सकते हैं। आपका पेंशन आपको अंठावन साल के बाद हर एक माह के रूप में मिलेगा। सो Frnds, अगर आप 9 साल 6 महीने से पहले कंपनी छोड़ चुके हैं तो आप सारा पेंशन का पैसा निकाल सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं पेंशन का पैसा हम लोग किस तरह से निकालेंगे। सबसे पहले गूगल को ओपन कर लेंगे। गूगल को ओपन कर लेने के बाद फ्रेंड्स हम लोग epfo टाइप करके सर्च पे क्लिक कर देंगे। सर्च पे जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां पे आपको दिख जाएगा एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। तो फ्रेंड्स ये E P F India dot gov dot in वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और आगे के पेज पे चलना है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ पे फ्रेंड्स आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा सर्विस वाले ऑप्शन। तो फ्रेंड्स ये सर्विस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको देखने को मिल जाएगा फॉर एम्प्लॉयर्स और फॉर एम्प्लॉयज़। तो फ्रेंड्स ये फॉर एम्प्लॉयज़ वाले जो ऑप्शन दिख रहे हैं, ये फॉर एम्प्लॉयज़ वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे फ्रेंड्स आपको दिख जाएगा यहाँ पे सर्विस का ऑप्शन। ये सर्विस वाले ऑप्शन पे फ्रेंड्स आपको यहाँ जो दिख रहा है मेंबर यूएन online service, ये वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग इस पे क्लिक करते हैं और आगे के प्रोसेस पे चलते हैं। जैसे हम लोग इस पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां पे फ्रेंड्स आपको दिख जाएगा यूएएन का सर्विस पोर्टल पेज। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको करना क्या होता है, यहाँ पे जो आपको यूएएन दिख रहा है फ्रेंड्स, आपका जो यूएन आईडी है वो यूएन आईडी यहाँ पे आपको टाइप करना होता है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे पासवर्ड टाइप करना होता है और जो कैप्चा कोड आपको दिख रहा है ये कैप्चा कोड फ्रेंड्स आपको इस वाले बॉक्स पे टाइप कर देना होता है। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे साइन इन का जो बटन दिख रहा है, ये साइन इन वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे सबसे पहले अपना जो यूएन नंबर है वो यूएन नंबर को यहाँ पे टाइप कर लेते हैं।
सो
फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे अपना यूएन नंबर को टाइप कर लिया। उसके बाद आपका जो पासवर्ड है फ्रेंड्स, वो पासवर्ड को आपको यहाँ पे फिल कर देना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे अपना पासवर्ड जो है वो पासवर्ड को फिल कर देते हैं। पासवर्ड फिल कर देने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ जो आपको कैप्चा कोड दिख रहा है ये कैप्चा कोड को आपको इस वाले बॉक्स पे टाइप कर देना है।
तो चलिए हम लोग यहाँ पे कैप्चा कोड को भी केयरफुली से टाइप कर देते हैं। टाइप कर देने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे करना क्या है, साइन इन का जो बटन दिख रहा है, इस साइन इन वाले बटन पे क्लिक कर देना होता है।
तो
तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे साइन इन वाले बटन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपका जो पीएफ का प्रोफाइल है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको कुछ इस तरह का मैसेज दिखेगा। यहाँ पे आपको करना क्या है, लेटर पे क्लिक कर देना होता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे लेटर पे क्लिक करते हैं। लेटर पे जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपका जो प्रोफाइल है वो आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपके राइट साइड में आपका यूएन नंबर, आपका नाम, date of birth, gender, Aadhaar, PAN, bank account number, mobile number, सारा डिटेल्स आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ जो आपके लेफ्ट साइड में ऊपर में जो आपको दिख जा रहा है फ्रेंड्स यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो ऑनलाइन सर्विस आपको दिख रहा है इस पे आपको क्लिक करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग इस पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे फ्रेंड्स आपको दिख जाएगा क्लेम का ऑप्शन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्लेम में फॉर्म 31, 19, 10 सी और 10 डी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे क्लेम वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सबसे पहले आपका जो बैंक का अकाउंट है वो अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई करना होता है। तो चलिए अपना जो यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर दिया हुआ है वो बैंक अकाउंट नंबर को इस पे फिलअप करके अपना जो बैंक अकाउंट है उसको वेरीफाई करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना जो बैंक अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे फिलअप कर दिया है। फिलअप कर देने के बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है, वेरीफाई पे क्लिक करना है और अपने अकाउंट को वेरीफाई करना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स यहाँ आपको कुछ इस तरह का मैसेज दिख जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स यस वाले बटन पे क्लिक कर देना होता है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे अब आपको करना क्या है, स्क्रॉल करके नीचे आना। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम का जो बटन दिख रहा है इस पे आपको क्लिक कर देना होता है। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स आपके सामने फिर इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ पे फ्रेंड्स आपको दिख जाएगा आपका मोबाइल नंबर। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सबसे ज़रूरी चीज़ यहाँ पे आपको दिखेगा कि आप अपने कंपनी में कब ज्वाइनिंग किए थे फ्रेंड्स और आप अपने कंपनी को कब छोड़ चुके हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको डेट ऑफ ज्वाइनिंग और डेट ऑफ लिविंग दोनों देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपका ड्यूरेशन निकल सकता है। तो सो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको करना क्या है, I want apply for. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे फ्रेंड्स आपको दिख जाएगा और ओनली PF withdrawal, यहाँ पे फॉर्म 19 का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। ओनली pension withdrawal मतलब यहाँ पे form 10c का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे स्कीम सर्टिफिकेट form 10c यहाँ देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे करना क्या है, आपका जो पेंशन का जो ऑप्शन दिख रहा है ओनली pension withdrawal, ये form 10c को सिलेक्ट करना होता है। तो चलिए हम लोग इसको सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको करना क्या है, आपका जो एड्रेस है, एम्प्लॉय का जो एड्रेस है फ्रेंड्स, ये एड्रेस आपको यहाँ पे फिलअप करने होते हैं। तो यहाँ पे आप अपना एड्रेस, यहाँ पे स्ट्रीट, यहाँ पे सिलेक्ट स्टेट, उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना होता है, उसके बाद सिटी, उसके बाद पिन कोड। तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे अपने एड्रेस को फिलअप कर देते हैं। एड्रेस को फिलअप कर देने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपका जो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा friends, upload scan copy of cheque and passbook. तो फ्रेंड्स आपका जो बैंक का चेक है या अगर आपका बैंक का पासबुक है तो फ्रेंड्स उसका एक कॉपी आपको यहाँ पे अटैच करना होता है। तो फ्रेंड्स अगर आप अपने पासबुक का फोटो अटैच करना चाहते हैं तो आपके फाइल का जो साइज है फ्रेंड्स वो 100 केबी से लेकर 500 केबी तक का होना चाहिए और फ्रेंड्स वो जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पे पासबुक का जो फोटो है उसको हम लोग यहाँ पे अटैच करते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे करना क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपको चूज का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, ये चूज वाले फाइल पे आपको क्लिक करना होता है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स आपके गैलरी ओपन हो जाएंगे और फ्रेंड्स आपके गैलरी ओपन हो जाने के बाद फ्रेंड्स आप अपने गैलरी से जो आपका पासबुक, बैंक का जो पासबुक है उसको आप अटैच कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से अपना जो बैंक का पासबुक है उसको मैंने यहाँ पे अपना अटैच कर लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको करना क्या है, सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करके ओपन पे क्लिक कर देना होता है। जैसे आप सिलेक्ट कर लीजिएगा फ्रेंड्स आपका जो पासबुक है यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अगर अपना पासबुक देखना है तो आपको यहाँ पे व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने होंगे। जैसे आप व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स आपका जो पासबुक है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे अपना जो बैंक का पासबुक है उसको अटैच कर लिया। अटैच कर लेने के बाद फ्रेंड्स आपको इस बॉक्स पे टिक कर देने होंगे। टिक करने के बाद फ्रेंड्स आपका एक बटन ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको दिखेगा गेट आधार ओटीपी। तो इस वाले पे आपको क्लिक कर देना होता है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स आपका जो आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी चला जाता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने एक मैसेज आ गया है, OTP has been sent to your registered mobile number. तो फ्रेंड्स हमारा जो ओटीपी है वो ओटीपी आ चुका है। उस वाले ओटीपी को आपको इस वाले बॉक्स पे फिल कर देने होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे जो ओटीपी है वो ओटीपी।
को फिल कर दिया। अब आप करना क्या है फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे जो validate OTP and submit claim form है इस पे आपको क्लिक कर देने होते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने अपना जो ओटीपी है वो डाल दिया, अब इसको वैलिडेट कर देते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा और प्रोसेसिंग होने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने एक मैसेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखेगा friends OTP has been verified and e KYC update and pension withdrawal claim form submitted successfully. तो फ्रेंड्स आपका जो पेंशन का withdrawal फॉर्म है वो आपका सबमिट सक्सेसफुल हो चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ से अगर आप चाहते हैं कि अगर आप अपने फॉर्म को देखना तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्लिक here पे क्लिक करना होता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ पे फ्रेंड्स आप अपना देख सकते हैं कि आपका जो क्लेम फॉर्म है ये आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम लोग जो अपना पेंशन का जो withdrawal फॉर्म है वो फिलअप करके हम लोग क्लेम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं इसको डाउनलोड कर लेना तो आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं डायरेक्ट प्रिंट करना, अगर आपके पास प्रिंटर अवेलेबल है तो यहाँ से आप डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना जो फाइल है उसको सेव करके रख लिए हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, अपना जो पेंशन का withdrawal क्लेम फॉर्म है उस फॉर्म को अप्लाई करके अपना जो सारा पेंशन का पैसा है उसको निकाल सकते हैं। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया है और आप आसानी से अपना जो पेंशन फॉर्म है वो अप्लाई करके अपना जो पूरा पेंशन का पैसा है उसको निकाल सकते हैं।